हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? चलिए वेलकम है आप सभी का। तो हम लोग तैयारी कर रहे हैं उत्तराखंड एलटी एग्ज़ाम की और ख़ास तौर पर हम देख रहे हैं शिक्षण अभिरुचि को, है ना। तो शिक्षण अभिरुचि में तीन क्लासेस हो गई हैं हमारी। तो आज हम क्लास इसको मॉक टेस्ट ले रहे हैं, है ना। तो मॉक टेस्ट आप जानते हो उत्तराखंड एलटी में शिक्षण अभिरुचि से तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीस परसेंट, है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण ये रोल निभाता है एग्ज़ाम में, है ना। तो ये बिल्कुल एग्ज़ाम में जैसे क्वेश्चन आते हैं तीस क्वेश्चन, तो उसी बेस पर ये मॉक टेस्ट बनाया हुआ है। तो इस मॉक टेस्ट को आप लोग बहुत इत्मीनान से, बहुत अच्छे से आप लोग दीजिएगा और कोशिश कीजिए कि इसको एग्ज़ाम फील कीजिए, है ना, और बहुत अच्छे से कोशिश करना। और बाकी आप लोग अंत में ज़रूर बताना कि ये मॉक टेस्ट आपको कैसा लगा, ठीक है। तो ये हमारे पेड क्लास का एक मॉक टेस्ट है, बहुत बेहतरीन मॉक टेस्ट है। तो शुरू करते हैं फिर। क्वेश्चन नंबर वन, एक बालक प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, वह बालक किस श्रेणी में आएगा? ए ऑप्शन है सामान्य बालक, बी है विकलांग बालक, अब इसको दिव्यांग बोल देते हैं, सी पिछड़ा बालक, डी है असमायोजित बालक। असमायोजित बालक इसको आप कह सकते हो समस्यात्मक बालक, ठीक है। अगर असमायोजित बालक ना आके समस्यात्मक आए तो आप समझ जाना दोनों एक ही है, ठीक है। तो चलिए आपके आंसर आ जाने चाहिए अब तक, है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर है, ध्यान रखना, ठीक है। ये बहुत से एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे और जहाँ पर आवश्यकता होगी वहीं पर हम लोग क्वेश्चन को डिफाइन करेंगे, है ना। क्वेश्चन को, क्योंकि क्वेश्चन तीस क्वेश्चन है, अगर हम हर क्वेश्चन पर समय देंगे तो फिर ये एक घंटे से भी ऊपर क्लास हो जाएगी, है ना। बाकी इतना आप इतना ठहराव नहीं हो सकता आप लोगों में, है ना। तो क्वेश्चन नंबर टू, मॉडल का प्रयोग किया जाता है जहां ये ऑप्शन है वस्तु नहीं दिखाई जा सके, बी है कक्षा को अनुशासित करना हो, सी है भाषण देते समय, या डी है सभी। चलिए बेहतरीन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका जो सही आंसर है वो है वस्तु नहीं दिखाई जा सके। देखो मॉडल यानी कि मॉडल को कह सकते हो आप प्रतिरूप, ठीक है, प्रतिरूप यानी कि जब जो वास्तविक चीज़ है, रियल चीज़ जब नहीं है तो उसका एक हम प्रतिरूप बनाते हैं, एक मॉडल तैयार करते हैं। जैसे वृक्ष का आप कक्षा में वृक्ष तो हम दिखा नहीं सकते बच्चों को, कक्षा में वृक्ष लेके तो नहीं जा सकते, पूरा वृक्ष है ना बड़ा, या मकान के बारे में बताना है तो मकान पूरा बता वो नहीं हो सकता। तो उसका एक मॉडल तैयार करते हैं और वो मॉडल कब तैयार किया जाता है, कब प्रस्तुत किया जाता है, जब वो चीज़ वास्तविक जो चीज़ है उसको जब नहीं दिखाई, हम नहीं दिखा सकते हैं तो उसके रूप में हम मॉडल को दिखा देते हैं। तो अनुशासित, देखो अनुशासित शब्द ही अब जो है ना ये निगेटिव शब्द है समझ लो, ठीक है। अनुशासित करना अगर बच्चों को अगर कहीं पर भी अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा तो आप समझ जाना कि ये नकारात्मक भाव देगा और ये चीज़, क्योंकि बच्चों को भाई खुला छोड़ो, है ना, बच्चों को अनुशासित करने की आवश्यकता नहीं है, बच्चे बच्चे खुद अनुशासित हैं, बस उनको क्या है सही दिशा की ओर निर्देशित करना है, ठीक है। एक फैसिलिटेटर है ना, एक सहायक के रूप में आपने बच्चों को देखना है, ध्यान रखना। सी है भाषण देते समय, देखो ये चीज़ बिल्कुल ये सभी तो जा ही नहीं सकते, ठीक। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, वह अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन जो एक शिक्षक अपने शिक्षार्थियों में देखना चाहता है कहलाते हैं, क्या कह, कह सकते हैं हम उसको? जो अपेक्षित कहते हैं ना कि अधिगम क्या होता है, अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन लाना, ठीक। तो इसी चीज़ का जिक्र किया जा रहा है। ए ऑप्शन है शिक्षण उद्देश्य, बी है पाठ्यक्रम, सी है अधिगम प्रक्रिया, डी है मूल्यांकन। हाँ चलिए बताइए, अपेक्षित परिवर्तन, देखो भाई शिक्षार्थियों में मूल्यांकन ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। देखो जो चीज़ नहीं हो सकता उसको सीधे डिलीट करो, काटो उसको, है ना। अधिगम प्रक्रिया, पाठ्यक्रम, शिक्षण उद्देश्य। देखो हम कोई मान लो कोई भी टॉपिक हमने बच्चों को पढ़ाना है, सिखाना है ना, तो उसके लिए उस टॉपिक के कोई उद्देश्य होते हैं और उन उद्देश्यों की प्राप्ति ही हम चाहते हैं बच्चों में। अगर हमने शिक्षण कर लिया पूरा तो हम उसके बाद चाहते हैं कि जिस उद्देश्य के लिए टॉपिक है उन उद्देश्यों की पूर्ति बच्चे में हो रही है या नहीं हो रहा है, है ना। तो शिक्षण उद्देश्य इसका बिल्कुल सही जवाब होना चाहिए, ये ऑप्शन इसका सही आंसर है, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से दल शिक्षण का कौन सा सत्र मंदबुद्धि बालकों के लिए उपयोगी है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। दल शिक्षण से मान के चलिए ये क्वेश्चन तो ज़रूर बनता ही बनता है। और दल दल शिक्षण पर हमारी क्लास मिल जाएगी आपको, प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पर जितने भी हैं दल शिक्षण है और भी कई टॉपिक क्लियर किए हुए हैं, तो आप लोग ज़रूर उनको भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये दल शिक्षण का कौन सा सत्र है? देखो दल शिक्षण के सत्र कितने, तीन सत्र होते हैं इसके, है ना। एक तो आम सभा बोलते हैं, ठीक है, एक हम बोल देते हैं लघु सभा, एक हम बोलते हैं प्रयोगशाला सभा, ठीक है, या प्रयोगशाला सभा बोल दे जो भी है, ठीक है। तो ये तीन सत्र होते हैं, ठीक। आम सभा इसमें सबसे लंबी होती है, ये नब्बे मिनट की होती है और दोनों पैंतालीस पैंतालीस मिनट के होते हैं। तो आप लोग देख लीजिएगा, ये बहुत अच्छे से मैंने क्लियर किया हुआ है, ठीक है। तो ये तीन सत्र होते हैं। इसमें जो मंद बुद्धि बालकों के लिए है वो लघु सभा सत्र है, ठीक है। देखो यहाँ लंबे समय के लिए हम चर्चा विचार विमर्श कर सकते हैं, ठीक। तो ये लघु सभा, ये आप लोग ध्यान रखना। और आप जानते हो दल शिक्षण के जनक कौन कहे जाते हैं? डेविड वार्डिंग, है ना। और ये दल जो होता है, दल शिक्षण में दल किसका होता है, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। दल जो है वो अध्यापकों का होता है, ठीक है, है ना। दल क्या होता है? अध्यापकों का, जहाँ एक से अधिक अध्यापक एक साथ मिल करके कोई भी पाठ्य योजना हो उसको बना करके कक्षा को एक ही साथ जा करके पढ़ाते हैं, वही क्या है? दल शिक्षण है, है ना। चलिए आगे बढ़ें फिर। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा क्रिया निष्पादन प्रकार के बुद्धि परीक्षण का उदाहरण नहीं है? क्रिया निष्पादन, ठीक है, जिसमें क्रिया जो है वो निष्पादन प्रकार की, ठीक। तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, घन निर्माण, ब्लॉक को छेद में फिट करना, चित्र के टुकड़ों को जोड़ना, डी सरल गणित समस्याओं को हल करना, ये क्रिया निष्पादन पर। देखो ये आप ऐसे ही आप लोग समझ रहे होंगे, तीनों एक प्रकार की टाइप है ना, और डी इसमें भिन्न है, तो आंसर आपका ऐसे ही आ जाता है, ठीक है। इसको आप लोग समझ जाना, क्रिया निष्पादन, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्मृति का अंग कौन सा नहीं है? देखो स्मृति का अंग कौन सा नहीं है, नहीं है पूछा जा रहा है, इसको अंडरलाइन कर लीजिए पहले ही, ठीक। नहीं है पूछा जा रहा है। स्मृति के अंग, ठीक, ये आप जानते हो ना स्मृति के अंग कौन कौन से होते हैं? अ, सीखना, लर्निंग से स्टार्ट होता है, है ना। अ, सीखना के बाद धारण, ठीक, धारण, ठीक, सीखना, धारण यानी कि लर्निंग, इसको इंग्लिश में ज़्यादातर ध्यान रखना, ठीक है। कहीं कहीं पर हिंदी के शब्द बड़े डिफ़िकल्ट शब्द आ जाते हैं। सीखना यानी कि लर्निंग, इसको धारण को बोलते हैं रिटेंशन, इसके बाद आता है रिकॉल, ठीक है, इसके बाद आता है रिकग्नाइजेशन, ठीक है, यानी कि उसको पहचान बोल सकते हो, अभिज्ञान बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में, ठीक है। तभी मैं बोल रहा हूँ कि हिंदी के शब्द यहाँ पर थोड़ा टफ हो जाएंगे, इसलिए इसको इंग्लिश में ही ध्यान रख लेना। लर्निंग और रिटेंशन, इसको ऐसे लिख सकते हो रिटेंशन, ठीक है, इंग्लिश स्पेलिंग आप देख लेना। लर्निंग, रिटेंशन, रिकॉल और रिकग्नाइजेशन, ठीक। तो ये चार होते हैं। अब इसमें देखो लर्निंग आ गया, रिटेंशन आ गया, और रिकग्नाइजेशन, रिकॉल सॉरी, है ना, पुनः स्मरण है रिकॉल, और उसके बाद चिंतन इसमें अलग आ रहा है, तो इसका मतलब चिंतन क्या है, स्मृति का अंग नहीं है, तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, अमूर्त बुद्धि किसी व्यक्ति की मदद करती है। अमूर्त बुद्धि किसी व्यक्ति की मदद करती है। ए है इंजीनियर बनने में, बी समस्या सुलझाने में, सी है औद्योगिक कार्यकर्ता बनने में, और डी है सामाजिक कार्यकर्ता बनने में। अमूर्त जैसे गणित क्या है, एक अमूर्त भाषा तो है, है ना। अमूर्त मतलब जो दिखाई ना दे। इंजीनियर लोग तो भाई जो दिखता है उसी चीज़ का निर्माण करते हैं इंजीनियर तो, है ना। जैसे मकान बनाते हैं तो मूर्त चीज़ है ना, तो मूर्त बुद्धि होती है उनमें, तो तो ये तो नहीं हो सकता। समस्या सुलझाने में अमूर्त है ना, कंसेप्ट, अमूर्त जो विचार होते हैं ये सब क्या है, अमूर्त तो हैं। तो समस्या सुलझाने में बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही दिख रहा है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट। आप लोग वीडियो को पॉज कर सकते हैं ना, अपने आंसर देने, मेरे आंसर देने से पहले आप अगर अपना आंसर आपका नहीं आया तो वीडियो को पॉज कर लें, ठीक, तब आगे बढ़ें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, अंतर्मुखी व्यक्तित्व का प्रकार है। अंतर्मुखी व्यक्तित्व का प्रकार है। अंतर्मुखी और एक और क्या बोल सकते हैं, बाह्यमुखी, है ना, ये दो प्रकार बताए थे युंग महोदय ने, है ना, जुंग भी बोल देते हैं कहीं कहीं पर। तो ये अंतर्मुखी और बाह्यमुखी दो प्रकार के उन्होंने बताए थे, फिर उनके शिष्य आए, उन्होंने फिर उभयमुखी भी बोला, ठीक है। तो मुख्य रूप से दो प्रकार बताए थे व्यक्तित्व के। और ये जो प्रकार बताए थे, क्या शारीरिक रचना प्रकार है या मनोवैज्ञानिक है या समाजशास्त्री है या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो शारीरिक रचना प्रकार को अगर देखें ना, यानी कि शरीर रचना आधार पर, तो एक नाम आता है क्रेचमर, ठीक, मैंने व्यक्तित्व को पढ़ा रखा है, आप लोग ज़रूर देखना, ठीक है। क्रेचमर और शेल्डन, तो ये आते हैं, ठीक, क्रेचमर, क्रेचमर, ठीक है, इन्होंने चार बताए, क्रेचमर काय, काय वाले, आयताकार, गोलाकार, है ना, लंबाकार, ठीक। और शेल्डन कार, ये कार इन्होंने आयताकार वाला, काय, इन्होंने काय बोला, इन्होंने कार वाला, ठीक है। तो देख लेना, मैंने व्यक्तित्व अच्छे से पढ़ा रखा है, वहाँ पर आप लोगों को बहुत अच्छे से ये चीज़ समझाया है। तो ये शरीर रचना वाले तो ये दो हैं, क्रेचमर और क्रेचमर और शेल्डन, ठीक है। और बात अगर समाजशास्त्री वाले प्रकार में आते हैं तो ये तो भाई समाजशास्त्री में एक नाम आता है स्प्रेंजर, ठीक है। तो स्प्रेंजर याद रख लेना इसको, स्प्रेंजर। और ये युंग, जुंग महोदय, इन्होंने जो प्रकार बताई अंतर्मुखी और बाह्यमुखी वाला, ये मनोवैज्ञानिक प्रकार है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक। चलिए बढ़ते हैं फिर क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा कारक मंदबुद्धि बालक के लिए आवश्यक नहीं है? आवश्यक नहीं है, ठीक है ना, नहीं है पूछा भाई, ध्यान रखना। सीखने में मंदगति, शारीरिक दोष, अमूर्त चिंतन का अभाव, मौलिकता, मौलिकता क्रिएटिविटी है ना, रचनात्मकता, सृजनात्मकता जिसको बोल देते हो, ठीक। तो ये, ये तो भाई मंदबुद्धि के लिए आवश्यक, ये मंदबुद्धि वाले इसमें नहीं है ना, ये तो जो क्रिएटिव बच्चे होते हैं उनमें ये गुण होते हैं, ठीक है। तो ये अभाव, सीखने में मंदगति, शारीरिक दोष आवश्यक नहीं है पूछा है, है ना। मंदबुद्धि के लिए तो अमूर्त चिंतन का अभाव भी होता है, ठीक है। तो ये डी वाला ठीक लग रहा है, है ना। कहीं पर कोई कन्फ्यूजन होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, है ना, उसको हम लोग क्लियर करेंगे फिर। क्वेश्चन नंबर टेन, क्योंकि कभी-कभी होता है ना क्वेश्चन जल्दबाजी में हम कुछ और पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं और हम आंसर कुछ और आता है, ठीक है। लेकिन इतनी मैं दो तीन बार इसको ज़रूर चेक कर लेता हूँ पहले वैसे, ठीक है। ये गलतियाँ बहुत कम दिखेंगी आप लोगों को, लेकिन फिर भी ह्यूमन है तो फिर कहीं ना कहीं कभी इधर उधर हो जाता है, है ना। तो एक अध्यापक को निम्न में से किस कथन में सहमत होना चाहिए? आंतरिक अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य से संतोषजनक परिणाम का अनुभव करने के लिए कार्य करते हैं। तो आंतरिक की बात है तो फिर वो आंतरिक बाह्य से क्या मतलब है ना। आंतरिक अभिप्रेरणा तो आंतरिक चीज़ों से ही मिलेगी, है ना, स्वयं से ही, ठीक। तो ये बाह्य पुरस्कार से स्थायी व्यवहार परिवर्तन बाह्य से नहीं होता भाई, स्थायी बाह्य से नहीं है ना, वो आंतरिक पुरस्कार से होना चाहिए, आंतरिक अभिप्रेरणा, है ना। तो ये बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं, बिल्कुल सही बात। तो बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कार्य करे, ये सही लग रहा है भाई। चलिए डी ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। बाह्य पुरस्कार आंतरिक अभिप्रेरणा प्रदान करते हैं, बाह्य पुरस्कार बाह्य प्रेरणा, ठीक है, आंतरिक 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 ही पुरस्कार, ठीक है। खुद को ही जब समझ पाओगे वही क्या है, आंतरिक अभिप्रेरणा है। तो ये बाह्य से कोई मतलब नहीं, तो ये सी ऑप्शन इसका सही दिख रहा है, ठीक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बच्चों को सीखने हेतु प्रेरित करने के लिए शिक्षक को बढ़ावा देना चाहिए। प्रतिस्पर्धा पर बढ़ावा देना चाहिए क्या? प्रतिस्पर्धा नकारात्मक सेंस देता है, ठीक है, ध्यान रखना। कक्षा में प्रथम आने वाले बच्चे को पुरस्कृत करके, हम्म, ये बोल रहा है कि बच्चों को सीखने हेतु प्रेरित करने के लिए शिक्षक को किस चीज़ को बढ़ावा देना चाहिए। चलो देखते हैं और ऑप्शन। सीखने हेतु उचित स्थिति और वातावरण का सर्जन, भाई उचित स्थिति और सीखने के लिए वातावरण का अगर सर्जन करेंगे अच्छा, तो जाहिर सी बात है बच्चे जो हैं वो बहुत अच्छा सीखने के लिए वो आगे प्रेरित होंगे ही होंगे, ठीक। तो सी ऑप्शन तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो डी भी पढ़ लेते हैं, कक्षा में प्रतिभाशाली बच्चे की प्रशंसा करके, नहीं भाई, ठीक है, सी ऑप्शन बहुत बेहतर जवाब है, ठीक, सॉरी सी है ना, सी। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, परिपक्वता का संबंध किससे है? परिपक्वता का संबंध किससे है? विकास से है, बुद्धि से है, सृजनात्मकता से है या रुचि से है? अच्छा, परिपक्वता से एक क्वेश्चन मुझे ध्यान आ रहा है, एक एग्जाम में आया हुआ था, मैंने कल परसों ही देखा था कि उसमें ये क्वेश्चन ये था कि विकास का वही संबंध परिपक्वता से है।
विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का, जो उद्दीपन कैसे लिखेंगे, एक मिनट, उद्दीपन, ठीक, उद्दीपन, विकास का परिपक्वता से जो संबंध है, उद्दीपन का वो संबंध किससे है करके, ऐसे डैश डैश करके उद्दीपन का संबंध है ऐसे करके क्वेश्चन था। और उसमें ऑप्शन थे आपके, एक तो परिवर्तन था, परिवर्तन करके, एक प्रतिक्रिया करके था, प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया, और एक था अभ्यास, ठीक है, अभ्यास या प्रयास करके कुछ ऐसे था, अभ्यास था या प्रयास था, ठीक है, जो भी था, और एक था परिणाम। तो क्या आंसर आना चाहिए इसका बताओ, एक यानी कि एक के बदले दो क्वेश्चन आपके पास हो गए, ठीक है। इसका जवाब आप लोग देंगे मुझे, ठीक है। ये प्रश्न नंबर बारह का आंसर दे देता हूँ मैं। परिपक्वता का संबंध किससे है? देखो परिपक्वता का संबंध बुद्धि से, सृजनात्मकता, सृजनात्मकता तो नहीं भाई, है ना, रुचि नहीं है ना। परिपक्वता का जो संबंध है वो विकास से है, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन देखो, जो दूसरा क्वेश्चन मैंने किया आपसे, उसमें क्या पूछा, क्वेश्चन नहीं क्या पूछा कि विकास का जो संबंध परिपक्व, क्योंकि विकास और परिपक्वता का गहरा संबंध है, ठीक है। यानी कि विकास और परिपक्वता एक साथ चलने वाली प्रक्रियाएं कह सकते हो, ठीक। तो इसका आंसर आप जरूर देना कि विकास का संबंध जो परिपक्वता से है वो उद्दीपन का संबंध वो किससे होगा करके। ऑप्शन आपके पास, चलो मैं ऑप्शन किसको मानूँ, ए, चलो यहीं से मान लेते हैं, ए परिवर्तन, बी है प्रतिक्रिया, और सी है अभ्यास, और डी है परिणाम। ए बी सी करके दे सकते हो answer, A B C D करके, या फिर सीधे लिख सकते हो, ठीक है, कि अभ्यास, परिणाम या परिवर्तन या प्रतिक्रिया, ऐसे लिख देना केवल अभ्यास, परिणाम, प्रतिक्रिया या परिवर्तन, मैं समझ जाऊंगा कि किसका आंसर आप लोगों ने दिया करके, क्या दिया करके, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कक्षा में विद्यार्थियों के व्यक्तित्व विभेद लाभकारी नहीं है। भाई व्यक्तित्व विभेद लाभकारी नहीं है तो नहीं कह सकते यार, है ना। व्यक्तित्व विभेद हम इतना पढ़ते हैं तो लाभकारी नहीं है डायरेक्टली ये तो नहीं बोल सकते। हानिकारक है ये तो बिल्कुल भी नहीं बोल सकते। अनुपयुक्त है बिल्कुल भी नहीं भाई। तो आंसर क्या बचता है हमारे पास, डी बचता है, लाभकारी है, है ना। लाभकारी है क्योंकि यह विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचनाओं को खोजने में अध्यापकों को प्रेरित करते हैं। अध्यापक जानता है कि बच्चों में क्या-क्या विविधताएं हैं, है ना, उन विविधताओं के आधार पर अपनी वो शिक्षण सूत्र विधियां उपयोग कर सकता है, है ना। और उन जो जो विविधताएं अलग-अलग विद्यार्थियों में हैं उनका उपयोग वो दूसरे अन्य विद्यार्थियों के लिए भी प्रयोग में ला सकता है वो, है ना। तो क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं फोर्टीन।
निकट दूर सिद्धांत में विकास किस प्रकार है? निकट से दूर, ठीक है, निकट से दूर, देखो ऐसे ही समझ में आ रहा है, निकट से दूर, तो केंद्र से सिरों की ओर, इसका तो आंसर बिल्कुल ऐसे ही समझ आ जाना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवांशिकता से निर्धारित नहीं होता है? नहीं होता है पूछ रहा है, ध्यान रखना, ठीक। अभिक्षमता नहीं होती, अभिवृद्धि नहीं होती, बुद्धि नहीं होती, डी व्यक्तित्व। देखो यार व्यक्तित्व में तो आनुवंशिकता का बहुत बड़ा असर होता है, है ना। जैसे बोलते हैं ना कि लंबे माता पिता हैं तो, तो ये बहुत ज़्यादा संभावना है कि बच्चा जो है वो भी लंबा होगा, है ना। तो ये आनुवंशिकता का प्रभाव कहीं ना कहीं होता है, ठीक। बुद्धि, बुद्धि में भी ये आनुवंशिकता का प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अभिवृद्धि को इंग्लिश में बोलते हैं एटीट्यूड, ठीक। अभिक्षमता एप्टीट्यूड, ठीक। अभिक्षमता भी कभी-कभी हम कहते हैं कि जैसे टीचर का माता पिता टीचर में है तो बेटे में भी वो गुण आ जाते हैं, या फिर हम जैसे आ, ये ट्रेनिंग कर रहे होते हैं टीचिंग की, है ना, ये जैसे बीएड वगैरह ऐसी ये चीज़ें करते हैं, तो वहाँ पर अगर जैसे हमारे माता पिता में से कोई अगर टीचर हैं तो कभी कभार हम जो टीचिंग में जो हमारे टीचर होते हैं ये ट्रेनिंग में, तो वो कहते हैं कि देखो इसमें ये आनुवंशिक गुण दिख रहे हैं करके ऐसे कुछ, है ना। तो ये अभिक्षमता भी, इसको भी आनुवंशिकता प्रभावित करती है। तो एटीट्यूड बनाया जाता है भाई, ठीक है, एटीट्यूड बनाया जाता है, एटीट्यूड ये अर्जित किया जाता है, ठीक है। तो देखते हैं, वो कहते हैं ना हम कि इसका एटीट्यूड देखो आजकल कैसा हो गया, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आइए। अध्यापक ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई करेगा। उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर का होकर के ये अनुमान लगाया। चलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका ये ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा, वीडियो पॉज कर सकते हैं आंसर मेरे देने से पहले, ठीक। तो वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है वो, और उसने अनुमान लगाया कि हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई करेगा करके, ठीक है। तो ये विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने की प्रकृति से ये संबंध है, ठीक है। अगर वो वर्ग बनाने में कठिनाई कर रहा है तो वर्ग से का प्रयोग करके ही हीरा, हीरे का चित्र जो है वो बनाया जाता है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आइए। निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत संज्ञानात्मक प्रक्रिया पर आधारित है? संज्ञान ज्ञान, है ना। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बुद्धि सिद्धांत।
तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है। स्टर्नबर्ग का त्रितंत्रीय सिद्धांत जो है ये संज्ञानात्मक प्रक्रिया पर आधारित है। बुद्धि के सिद्धांत शायद मैंने पढ़ाए हैं, है ना, या या फिर वो पेड क्लास में होंगे, है ना, देख लेना एक बार, आप प्लेलिस्ट चेक जरूर करना, उसमें कई क्लासेज हैं, ठीक। तो इसका ए ऑप्शन सही है, ठीक है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेते हैं कि बुद्धि का त्रितंत्र सिद्धांत किसने दिया है, है ना, तो ध्यान रखना। बहुकारक सिद्धांत किसने दिया, ठीक है, बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया, कारक और बहुबुद्धि सिद्धांत अलग अलग हैं। क्वेश्चन नंबर 18, वह स्थिति जिसमें व्यक्ति समान लक्ष्य द्वारा विकसित एवं आकर्षित होता है एवं दुविधा की अनुभूति का प्रदर्शन करता है, क्या कहलाता है? उपागम उपागम द्वंद्व, उपागम परिहार द्वंद्व, परिहार परिहार द्वंद्व। चलिए ये क्वेश्चन भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, भले ही ईजी लगे आप लोगों को, अगर पढ़ लिया हो तो ईजी लगता है फिर, है ना। तो वह स्थिति जिसमें व्यक्ति समान लक्ष्य द्वारा विकसित एवं आकर्षित होता है, तो ये दुविधा की अनुभूति जो है, ये बी ऑप्शन उपागम परिहार, है ना। तो समान लक्ष्य द्वारा विकसित भी हो रहा है और आकर्षित भी हो रहा है, ठीक है, सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ते हैं, तो फिर उपागम परिहार द्वंद्व हम लोग कहते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर 19, उस अधिगम को क्या कहते हैं जिसमें ऐच्छिक अनुक्रिया, ऐच्छिक अनुक्रिया उनके परिणामों द्वारा नियंत्रित होती है। ऐच्छिक मतलब जो इच्छा के अनुसार की जा रही होती है, तो ऐसी अनुक्रिया उनके परिणामों द्वारा नियंत्रित होती है, तो उस अधिगम को क्या कहेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, अगर आपने अधिगम सिद्धांत पढ़े होंगे ना बहुत अच्छे से, तो इसका आंसर आप चुटकियों में देंगे, ठीक है। तो ऐच्छिक अनुक्रियाएं उनके परिणामों द्वारा नियंत्रित होती हैं, जो इच्छा पर आधारित जो क्रियाएं हैं वो क्या होती हैं, उनके परिणामों द्वारा नियंत्रित होती हैं। तो ये क्रिया, ठीक है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन स्किनर, ये ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 20, ग्रहात्मक जो ग्रहण करने वाले जो कौशल होते हैं, ग्राहात्मक कौशलों में शामिल है सुनना, बोलना, बोलना लिखना, सुनना पढ़ना या फिर पढ़ना लिखना। तो इसका सही जवाब है, देखो जो ग्रहण जो कौशल है ना, कौशल कितने कौशल कितने होते हैं भाई, जैसे L S R W, L S R W ये भाषा शिक्षण कौशल के आपने चार स्टेप देखे होंगे। पहले लिसन, सुनना, है ना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, इस हिसाब से बच्चा आगे बढ़ता है, है ना। तो इसमें जो सुनना, ठीक, जो सुनना है और जो पढ़ना है, एल आर, ठीक, ये एल आर जो है ये ग्रहण वाले कौशल हैं, ग्रहात्मक कौशल हैं, ध्यान रखना, ठीक है। ये जो एस डब्ल्यू हैं, ठीक है, ये इनमें ये जो है वो एक्टिव होगा बंदा, ठीक है, जो बच्चा है वो एस डब्ल्यू में क्या होगा, एक्टिव होगा। एक ग्रहात्मक कौशल हो गए, और दूसरा क्या नाम बोल सकते हैं हम, ये ऐसा डब्ल्यू को मुझे ध्यान नहीं आ रहा मुझे, ग्रहात्मक कौशल और व्यक्तात्मक कौशल बोल सकते हो, है ना, जो भी है आप, मुझे ध्यान नहीं आ रहा अभी, ठीक। तो ये एस डब्ल्यू ये अभी क्या होगा, सु, सुनना और पढ़ना जो है ये ग्रहात्मक कौशल है, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मूरे द्वारा प्रतिपादित प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टी ए टी व्यक्तित्व के किस सिद्धांत से संबंधित है? टी ए टी, तो ये व्यक्तित्व के सिद्धांत भी मैंने कंप्लीट किए हैं, तो आप लोग ज़रूर देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, तो ये प्रक्षेपण सिद्धांत है, ठीक है, प्रक्षेपित किए जाते हैं, तो ये आसान सा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, रोर्शाह स्याही धब्बा परीक्षण में कितने का उपयोग में लिए जाते हैं, कितने कार्ड होना चाहिए, ठीक है, कितने कार्ड उपयोग में लिए जाते हैं, दस, तीस, बारह या फिर पंद्रह। तो इसका सही जवाब है दस, है ना, दस कार्ड होते हैं भाई, उसमें तीन कार्ड रंगीन होते हैं, हमने मालूम है, है ना, तीन कार्ड रंगीन होते हैं, पांच कार्ड जो होते हैं वो काले होते हैं, पांच कार्ड काले होते हैं, और बाकी के पाँच तीन आठ, दो कार्ड बचते हैं, वो काले सफ़ेद और एक और लाल के मिश्रण होते हैं, ठीक है, काला सफ़ेद लाल तीनों रंग में होते हैं, ठीक। तो इसमें ध्यान रखना पांच काले कार्ड होते हैं, ये कई बार पूछा जाता है, तीन रंगीन होते हैं और तीन रंगीन, तीन रंगीन ध्यान रखना, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सृष्टि हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है, इनमें से काफ़ी समाधान मौलिक होते हैं। सृष्टि किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? मौलिक, ठीक है, मौलिकता, तो ये मौलिकता से ही आप लोग समझ गए होंगे, ठीक। अभिसारी तो तुरंत वाला होता है विचार, है ना, मूर्त ये देख के ही होता है, ठीक है, आत्मकेंद्रित तो अपने आप में, तो ये सृजनात्मक ये ऑप्शन हमें बहुत क्लियर दिख रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अभिप्रेरणा चक्र से संबंधित नहीं है? तो अभिप्रेरणा चक्र में आप जानते हो आवश्यकता, उसके बाद हिंदी में बोलते हैं अंतर्नोद, ठीक है, इसके भी कई नाम हैं, अंतर्नोद बोल देते हैं, कभी कहीं कहीं आप लोग देखो ये प्रणोद बोलते हैं, कहीं कहीं प्रेरक बोल देखे मिलेगा, कहीं तो चालक मिलेगा, चालक, ठीक है, तो ये अलग अलग नाम है इसके, अंतर्नोद, प्रणोद, चालक या प्रेरक, ठीक, कुछ भी, तो इंग्लिश में नाम रख, ध्यान रख लेना, ड्राइव बोलते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक, D R I V drive, ठीक है। इसके बाद लक्ष्य उद्देश्यित व्यवहार होगा, ठीक, लक्ष्य उद्देशित, उद्दे कैसे लिखेंगे, चलो थोड़ा भाई क्या दिक्कत हुई, उद्देशित या निर्देशित बोल सकते हो, ठीक है। लक्ष्य, लक्ष्य निर्देशित, लक्ष्य निर्देशित, जो लक्ष्य है उसके अनुसार जो है वो व्यवहार करेगा। उसके बाद फिर प्रोत्साहन मिलेगा, ठीक। फिर ऐसे ही ये प्रक्रिया जो है आगे बढ़ती रहेगी, ये एक चक्र होता है, ठीक है। तो आवश्यकता, अंतर्नोद हमने देखा, अंतर्नोद को प्रणोद भी बोलते हैं, और प्रोत्साहन हमने देख लिया, प्रोत्साहन भी होता है, तो संवेग नहीं होता भाई, ठीक, और नहीं है पूछ ही रहा है, तो इसका आंसर हो गया सी, ठीक। आवश्यकता का सिद्धांत किसने दिया? मैस्लो ने, है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्न में से कौन सा बाह्य अभिप्रेरणा का एक उदाहरण है? बाह्य यानी कि बाहर से मिल रही है, हमने अंतर आत्मा है ना, अपने अंदर से वो चीज़ अभिप्रेरित नहीं है, तो वो है बाह्य अभिप्रेरणा जो बाहर से दी जा रही है, ठीक है। तो मैं अपना गृह कार्य पूरा करती हूँ क्योंकि शिक्षक प्रत्येक नियत कार्य के लिए हमें अंक देते हैं। ये तो ठीक लग रहा है भाई। चलिए बी ऑप्शन देख लेते हैं। मैं अपना गृह कार्य करना पसंद करती हूँ क्योंकि यह बहुत आनंददायक है, तो इसमें तो बाह्य कुछ नहीं मिल रहा, ठीक है, ये बाह्य का कुछ नहीं है। मैं बहुत अधिक सीखती हूँ जब मैं अपना गृह कार्य करती हूँ, तो यह तो आंतरिक रूप से हो गया, ये भी बाह्य पूछ रहा है हमसे। गृह कार्य करने में मैं अपनी अवधारणाओं को अच्छी तरह से समझ पाती हूँ, तो इसमें भी कुछ नहीं लग रहा है अभिप्रेरणा बाह्य जैसी। तो ये लग रहा है शिक्षक प्रत्येक नियत कार्य के लिए हमें अंक देखते देते हैं, अंकों के लिए, यानी कि बाह्य अभिप्रेरणा है ना, बाह्य संतुष्टि के लिए, बाह्य कार्य के उसके लिए हम, इसलिए हम गृह कार्य को पूरा करते हैं, हम आंतरिक रूप से अभिप्रेरित नहीं हैं यहाँ, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, रुचि और अवधान में क्या संबंध है? ये बड़ी की मात्रा होगी, ठीक है, ये छोटी की मात्रा होनी चाहिए। रुचि और अवधान में क्या संबंध है? अवधान कारण है और रुचि परिणाम। ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा, इसका सही जो जवाब होगा रुचि से अवधान आता है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक, रुचि से अवधान आता है, ठीक है, रुचि से अवधान या इसको ध्यान बोल सकते हो, ठीक, ध्यान, अगर हमारी रुचि होगी किसी चीज़ में तो हम तभी हमारा उस चीज़ में ध्यान होगा, है ना। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, गंभीर मानसिक मंदता वाले बालकों की बुद्धिलब्धि क्या होती है? तो मानसिक मंदता के आधार पर बुद्धिलब्धि, टर्मन ने बुद्धिलब्धि जो टेबल दी है, है ना, उसको आप लोग ज़रूर देख लेना एक बार, ये भी मैंने कराया है, देख लेना आप लोग क्लास, ठीक। तो ट्वेंटी सेवन इसका जो आंसर होगा बीस से पैंतीस, ये मंद बुद्धि बालकों की जो है गम, जो गंभीर मानसिक मंदता वाले बालक हैं उनकी बुद्धि लब्धि है, ठीक है, गंभीर मानसिक मंदता वाले। ट्वेंटी एट, पुनर्बलन सिद्धांत पर आधारित शिक्षण विधि है। पुनर्बलन सिद्धांत पर आधारित शिक्षण विधि, संवाद विधि, हर्बर्टीय विधि, व्याख्यान विधि, अभिक्रमित अनुदेशन। देखो यार नाम ही दिख रहा है हमें, अभिक्रमित अनुदेशन विधि, है ना। तो ये पुनर्बलन सिद्धांत पर आधारित शिक्षण विधि है। ट्वेंटी नाइन, एक अच्छे मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। तो अच्छे मूल्यांकन की विशेषता नहीं है पूछ रहा है। वैधता, आत्मनिष्ठता, वस्तुनिष्ठता या व्यापकता। तो वैधता वैध होनी चाहिए, है ना, और वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, परीक्षा जो मूल्यांकन है, है ना, वो वस्तुनिष्ठ होनी चाहिए, व्यापकता भी होनी चाहिए, वो आत्मनिष्ठता नहीं, ठीक है, आत्मनिष्ठता बोल सकते हो, व्यक्तिनिष्ठता बोल सकते हो इसको। तो ये बी ऑप्शन बिल्कुल इसकी विशेषता नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी और अंतिम क्वेश्चन है, और ज़रूर बताइएगा कि ये टेस्ट आप लोगों को कैसा लगा, है ना, और ताकि आप लोगों के लिए आगे से ऐसे ही बीच बीच में मॉक टेस्ट भी देते रहे हम, है ना। एंजॉय कीजिए, और अच्छे लग रहे हैं तो भाई मैं शेयर के लिए कभी नहीं बोलता, तो आप लोग मुझे लग, नहीं लगता कि आ, मुझे लगता है कि जब तक शेयर के लिए ना बोलूँ तब तक करते नहीं आप लोग शायद, है ना। तो आप बिना कहे कर दिए करें, है ना, अच्छे लगते हैं क्लासेज। तो अंतिम क्वेश्चन है, क्रियात्मक अनुसंधान का मूल उद्देश्य क्या है? ए ऑप्शन है विद्यालय की कार्यप्रणाली में सुधार करना, बी है विद्यालय की आर्थिक ढांचा सुधारना, सी है नए सिद्धांतों की खोज करना, और डी है पुरानी सिद्धांतों की व्याख्या करना। देखो क्रियात्मक अनुसंधान होता है विद्यालय स्तर पर, ये आप हम लोग जान चुके हैं, मैंने क्लास में ये क्रियात्मक अनुसंधान बहुत अच्छे से बताया आप लोगों को, है ना। तो क्रियात्मक अनुसंधान होता है, एक होता है मौलिक अनुसंधान। जो क्रियात्मक अनुसंधान होता है ये विद्यालय स्तर पर होता है, और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये अन्य विद्यालयों पर भी ये चीज़ लागू होती हैं। तो विद्यालय की जो कुछ समस्याएँ होती हैं या विद्यालय की जो कार्य प्रणाली में कुछ सुधार लाना होता है तो उसके लिए क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। लेकिन जब बात हम मौलिक अनुसंधान की करते हैं तो मौलिक हर जगह मान्य होता है वो, ठीक है, वो वैलिड होता है, तो वो मौलिक अनुसंधान होता है। तो ये क्रियात्मक अनुसंधान हम देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा कि विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार करना इसका क्या है, एक मूल उद्देश्य है, ठीक। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए फिर आज क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। तीस क्वेश्चन हुए आपके मॉक टेस्ट, है ना। आ, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये मॉक टेस्ट बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो कैसा लगा यार आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना, ताकि मुझे पता तो चले कि आखिर आपके लिए ठीक है कि नहीं, है ना। तो निश्चित रूप से आप लोगों के लिए बेनिफिट देगा और आप लोगों की तैयारी में ये बहुत अधिक मदद भी करेगा, है ना। तो इसी प्रकार आप लोग बने रहें और बहुत अच्छी अच्छी क्लासेज आप लोगों के लिए आती रहेंगी, बशर्ते कि आप लोग फीडबैक आप लोगों का आना चाहिए कि क्या हो रहा है, कैसी हो रही है ना। बाकी शेयर के लिए मैं कहता नहीं, लेकिन आप लोगों को कर देना चाहिए यार, ठीक। चलिए फिर thank you, take care, bye bye.